Hi guys, I am Harishree, welcome to Nutri Sattva. तो आज हम बनाएंगे iron rich baby food series की दूसरी recipe की जो है एमरंथ porridge. एमरंथ यानी कि राजगिरा। राजगिरा एक सुपर फूड होता है और वो सुपर फूड क्यों होता है वो मैं आपको दिखाऊंगी वीडियो के एंड में। और उससे पहले हम बात करते हैं कि अगर बेबी के डाइट में आयरन की डेफिशिएंसी हो तो उनसे उन्हें कौन-कौन से प्रॉब्लम होते हैं और उनमें कौन-कौन से सिम्टम्स दिखते हैं। तो चलिए देखते हैं।
एनीमिया की अगर हम क्लिनिकल फाइंडिंग्स देखें तो सबसे पहले आता है सोर टंग, यानी कि जीभ में छाले पड़ जाना, स्किन एकदम ही पेल हो जाती है, इनसाइड ऑफ द आईलिड उसमें पिंक कलर दिखता है रेड की जगह पे, ब्रिटल नेल्स होने लगते हैं यानी कि थिन और फ्लैट हो जाते हैं नेल्स, इसी वजह से बीच में से टूटने लगते हैं। और फिर हो जाता है काइलोनिकिया यानी कि स्पून जैसे नेल्स होने लगते हैं। आयरन की कमी की वजह से उनको वीकनेस होने लगती है, पर्टिकुलरली शाम के वक्त उनको लेथार्जी फील होती है और किसी भी चीज़ में काम में या खेलने में मन नहीं लगता है। न्यूरोलॉजिकल चेंजेस में अगर हम देखें तो बेबी का कंसंट्रेशन कम होने लगता है, पूरे दिन फैटिग लगती है, दूसरों के मुकाबले उन्हें डलनेस लगती है। जब बेबी थोड़ा बड़ा होता है तो उनकी स्टडीज़ में भी उनका परफॉर्मेंस पुअर रहता है, वो क्लूलेस हो जाते हैं और इरिटेबल और रेस्टलेस होने लगते हैं। Iron deficiency is also sometimes associated with pica. Pica means the child eat any substance, जैसे कि बच्चे कभी-कभी क्ले खा लेते हैं, सैंड, न्यूज़पेपर वगैरह खा लेते हैं। दूसरा जो पॉइंट आता है वो है टेम्पर टेंट्रम। उसमें बच्चा एकदम ही चिल्लाने लगता है, वायलेंट हो जाता है। तीसरा जो पॉइंट है वो है ब्रेथ होल्डिंग स्पेल्स, यानी कि बेबी अनकॉन्शियस हो जाता है, वो ब्रीथ करना बंद कर देता है और उसका फेस ब्लू हो जाता है। अगर बेबी में ये सारे सिम्टम्स विजिबली दिखते हैं तो हम कह सकते हैं कि बेबी को आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया है। बेबी को एनीमिया से बचाने के लिए उसे आयरन रिच डाइट देना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं iron rich recipe. Amaranth porridge बनाने के लिए हमें चाहिए राजगिरे का आटा दो से तीन टेबलस्पून, घी वन टेबलस्पून, दूध वन कप, खजूर तीन से चार, देशी गुड़ एक चम्मच, बादाम दो, काजू दो, pumpkin seeds half teaspoon, sunflower seeds half teaspoon, poppy seeds two pinch. Garnishing के लिए कोकोनट। सबसे पहले हमें एक वेसल लेना है, उसमें दूध गर्म करना है और उसमें खजूर और गुड़ डाल देना है। गुड़ ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहिए तो मत डालिएगा। मैंने इसमें देशी गुड़ का यूज़ किया है क्योंकि वो आयरन रिच होता है। खजूर एकदम सॉफ्ट न हो जाए तब तक हमें इसे गर्म करना है। अब हमें इसे हैंड ब्लेंडर की मदद से ग्राइंड कर लेना है। अब हमें एक पैन में सभी ड्राई फ्रूट्स और सीड्स को रोस्ट कर लेना है और उसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इन सभी ड्राई फ्रूट्स और सीड्स को हमें मिक्सी में पीस के पाउडर बना लेना है। राजगिरा porridge बनाने के लिए एक पैन में घी गरम करेंगे और उसमें राजगिरे का आटा मिलाकर रोस्ट करेंगे। राजगिरे के आटे को रोस्ट करते समय गैस की आंच धीमे रखें ताकि आटा अच्छे से रोस्ट हो सके और जल न जाए। अब आप देख सकते हैं कि आटा एकदम से गोल्डन ब्राउन हो गया है, तो इसमें अब हम खजूर का दूध मिक्स कर लेंगे और उसे अच्छे से मिला लेंगे। दूध डालने के बाद हमें इसे अच्छे से मिला लेना है कि ताकि इसमें लम्स ना पड़े। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट का पाउडर मिक्स कर देंगे और सेमी सॉलिड कंसिस्टेंसी आने तक चलाएंगे। राजगिरा porridge अब रेडी है, तो हमने उसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है और उसे Grated coconut के साथ सर्व करेंगे। Very nutritious Rajgira porridge is ready to eat. आप देख सकते हैं कि ये एक राजगिरे का पौधा है जो एक सुपर फूड होता है। राजगिरा एक वैल्यूएबल सोर्स होता है प्रोटीन का। हाफ कप ऑफ राजगिरे में 14.7 ग्राम ऑफ प्रोटीन होता है, जो बच्चों के मसल बिल्डिंग और ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप बच्चों को एमरंथ देंगे तो बच्चों को आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया नहीं होगा, क्योंकि amaranth is one of the grain which is brimming with iron, यानी कि आयरन से भरपूर होता है। आयरन एक न्यूट्रिएंट होता है जो बॉडी को न्यूट्रिएंट्स और स्पेशली ऑक्सीजन सप्लाई करता है। Half cup of amaranth seeds या तो फ्लोर में 11 मिलीग्राम जितना आयरन होता है, जो हमारे आयरन की 55% की डेली रिक्वायरमेंट पूरी करता है। हमारे बॉडी में हीमोग्लोबिन बनाने के लिए हीम प्लस ग्लोबिन की ज़रूरत होती है। हीम यानी कि आयरन और ग्लोबिन यानी कि प्रोटीन।
राजगिरे में दोनों चीज़ आयरन और प्रोटीन भरपूर होती है, इसीलिए इसे सुपर फ़ूड कहा जाता है। हमने इस रेसिपी में राजगिरे के साथ खजूर का यूज़ किया है, जो इसे ज़्यादा आयरन रिच बना देती है। If you find my video helpful, please like, share and subscribe to my channel. Thank you for watching my video.